अस्सलाम वालेकुम, स्वागत है आप सबका फ़ातिमा खान चैनल पर। आज हम बना रहे हैं गुजराती कढ़ी। तो इसके लिए हमें क्या चाहिए, मैंने ये ताक ली है मैंने एक, और ये मैंने एक कप दही ली है, हरी मिर्ची ली है। आप अपने टेस्ट के हिसाब से मिर्ची कम ज़्यादा कर सकते हो। और ये मैंने गीला नारियल लिया है, मैं ये गीला नारियल लूँगी। मैं इसके पीछे का छिलका निकाल दूँगी, मुझे ये ठीक नहीं लगता। इसको निकाल के इसके साथ हमें पीस लेना है। इस तरह इसका छिलका इस तरह चाकू की मदद से हम निकाल लेंगे। इसका पूरा छिलका मैंने निकाल लिया इस तरह से। अब इसे हम, हरी मिर्ची मैंने इसमें डाल दी है। अब इसे हम छोटा छोटा काट लेंगे। इसके अंदर हम एक चम्मच जीरा भी डालेंगे, छोटा चम्मच। अब मैंने इस तरीके से सब काट लिया है पूरा, और मैं इसमें थोड़ा थोड़ा ज़ीरा डाल दूंगी। जीरे के साथ साथ हम 4-5 कड़ी पत्ते डाल देंगे। ये कड़ी पत्ता है मेरे पास, मैं ये भी इसमें ऐड कर दूंगी। अब इसे हम ग्राइंड कर लेते हैं। ये मैंने पीस लिया है इस तरीके का। अब हम ये छाछ लेंगे, इसको पतीले में डाल देंगे पूरा। मैं थोड़ी छाछ निकाल लूँगी। ये दही भी हम इसी में ऐड कर देंगे। और ये हमारा पीसा हुआ पूरा खोपरे का मिक्स भी इसी में डाल देंगे।
2 चम्मच बेसन लेना है हमें। मैं 2 चम्मच बेसन ले रही हूँ। और ये जो छाछ हमने निकाल के रखी थी वो छाछ इसमें ऐड करते जाएंगे और इसे एक इसके सारे लम्स निकाल लेने हमें बेसन के। गैस मैंने चालू कर लिया, गैस के ऊपर ये रख दिया है मैंने। और ये हमारा बेसन भी इसी में डाल देंगे हम, थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे। अब इसे एक उबाल आने तक के पकने देंगे। इसी के साथ हम इसमें नमक ऐड कर देंगे। आप अपने टेस्ट के हिसाब से नमक ऐड कर दीजिए। गुजराती कढ़ी में हल्दी नहीं गिरती है, ये वाइट ही बनता है। ये कढ़ी हमारी ठीक हो चुकी है। और गुजराती कढ़ी में अक्सर शक्कर गिरता है, मेरे वहाँ ज़्यादा पसंद नहीं करता शक्कर कोई। मैं सिर्फ ये थोड़ा सा, बहुत थोड़ा सा शक्कर डाल रही हूँ। अगर आप लोग के यहाँ खाते हो तो आप 1 चम्मच भी डाल सकते हो। और ये देखो, बस बस ऐसे ही इसको रखना है। अब हम इसका बघार तैयार कर लेते हैं। अभी हमारा तेल गर्म हो चुका है। अभी इसमें मैं ये कटा हुआ लहसुन डाल दूंगी। मैंने इस तरह से इसको काट लिया है। जैसे ही हमारा लहसुन थोड़ा ब्राउन हो जाएगा तब उसमें हम ये सूखी मिर्चें डाल देंगे। लहसुन मेरा लाल हो चुका है। अब मैं इसमें ये सूखी लाल मिर्ची डाल दूंगी और 2 लौंग डालूंगी खुशबू के लिए, इसमें बहुत अच्छा टेस्ट आता है।
जैसे ही हमारी मिर्ची काली हो जाए हमें गैस बंद कर देना है। और अब इसमें डालना है थोड़ी सी राई, थोड़ा जीरा, थोड़ी हींग डालनी है, कड़ी पत्ता और थोड़ी कोतमीर हमें इसमें डाल देनी है और बाकी की कोतमीर हम इस गरम तेल में डाल देंगे। और इसमें डालते के साथ ही हम इसके अंदर डालकर इसको प्लेट से कवर कर देंगे। अभी कुछ देर हम इसको ऐसे ही बंद रहने देंगे, उसके बाद मैं आपको बताती हूँ। आप लोग देख सकते हो कढ़ी is done. और आप लोग भी बनाएं, खाएं और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं और लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। Thank you. अल्लाह हाफिज़।